इसी सड़क का उद्घाटन किया गया अकबरपुर नगर पालिका अध्यक्ष सरिता गुप्ता द्वारा, और आप देख सकते हैं उनके कर कमलों द्वारा। लेकिन सड़क कितनी अच्छी बनी है, इस सड़क की हकीकत ये देखिए, ये गिट्टी है ऊपर और घास तक भी है इसके ऊपर ऊपर इसके ऊपर सारे हरे हरे घास तक निकले हैं। ये है, ये देखिए, ये हाथ से ही उखड़ जा रहे हैं सारे। ये देखिए, ये ये है, ये कितना दिन चलेगा इस तरह की सड़क बनाई गई है और इसी सड़क पे वाहवाही लूटी जा रही है अकबरपुर नगर पालिका द्वारा कि उद्घाटन किया जा रहा है, इतने अच्छे अच्छे काम हो रहे हैं। लेकिन हम इन सड़कों पे दिखाएंगे। देखिए सड़क पे, ये देखिए हरे हरे घास हैं इस सड़क पे। ये देखिए, ये पिच का कहीं नामो निशान नहीं है, अलकतरे का डामर का कहीं नामो निशान नहीं है। देखिए हरे हरे घास, घास के ऊपर से इसको लगाया गया, उसके बाद घास ऊपर भी आ गई है। ये देखिए, ये इसी तरह काम हुआ है अकबरपुर नगर पालिका। ये सड़क कहीं भी, ये देखिए पैर से थोड़ा भी कर दीजिए सड़क पूरी, ये देखिए ये है, ये सड़क बनी है, ये इनके द्वारा सड़क बनाई गई है। इनके अधिकारी कर्मचारी और सब लोग किस तरह के काम कर रहे हैं, पूरे पाँच सालों में इसी तरह के काम हुए हैं इनके। ये काम हुआ है, बढ़िया काम हुआ है। भैया क्या नाम है आपका,
राम सरित मौर्य।
ये बताइएगा जी, काम किस तरह हुआ है?
काम तो सामने है, ये ये तो दिख ही रहा, उजर रहा है ना। हाँ।
आपके गांव के लोगों ने विरोध भी किया था इसका कि काम अच्छी तरह नहीं हो रहा है।
हाँ, किए थे।
आप लोगों ने यही कहा कि अच्छा काम होना चाहिए, लेकिन काम तो ये हो गया।
हाँ, तो बोले थे ना, तो काम सही नहीं हुआ था ना इसके।
आप देख लीजिए इस पे इस पे पूरी ये यहाँ आगे भी हम आते हैं, आप भी आइए आगे। ये देखिए, ये घास है, ये पिच पे घास है। ये अंधे लोगों ने किस तरह बनाया है, उनकी आंख में रतौंधी हुई थी। ये देखिए, ये पूरे पूरे पिच पे, ये देखिए उंगली से पूरी पिच उखड़ रही है। ये देखिए, ये है, ये अकबरपुर नगर पालिका ने काम कितना अच्छा किया है। ये देखिए, ये इसी पे वाहवाही लूट रही है अकबरपुर नगर पालिका। ये देखिए, ये उंगलियों से उखड़ रहा है, ये ये सड़क बनाई गई है, न तो गिट्टी का नामो निशान। ये देखिए, ये नगर पालिका द्वारा सड़क बनाई गई है। भैया इसी गांव में रहते हैं आप, ये सड़क कितनी अच्छी बनी,
बहुत ख़राब बना।
इसी चीज़ का विरोध कर रहे हैं आप लोग कि सड़क नहीं बनी। देख लीजिए घास के ऊपर इस तरह है और आधी इंच भी नहीं लगी है गिट्टी। और ये देखिए पूरी सड़क भी है, कहीं भी पूरी सड़क भी है, कहीं भी उंगली डालिए, ये देखिए, ये नगर पालिका का काम बोलता है। इन्हीं कामों पे फिर से चुनाव जीतने का दम रख रहे हैं कि भाजपा का काम बोलता है। ये है, भाजपा, क्योंकि उनको ये पता है कि भारतीय जनता पार्टी के जो वोट हैं, काम हो या ना हो, लेकिन वोट उन्हीं को मिलेंगे। ये है इनका काम। ये पूरे सड़क पे इसी तरह का काम है। जब लोगों ने विरोध किया, लोगों ने विरोध किया इस सड़क का। ये देखिए घास है, ये घास के ऊपर कहीं भी आप लिए पूरी सड़क पे ये घास, ये सड़क बनी है। ये तो पूरी सड़क पे इसी तरह है, कहीं भी उंगली डाल दूं उंगली से ही निकल जा रही है सड़क।
जी।
दल दल करत भैया गोड़वा धरे पे के का गाड़ी लगा।
दल दल कर रहे हैं। हाँ।
सड़क इसी तरह होना चाहिए।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए।
बोल कि बोलना नहीं चाहते सही चीज़।
सही बोलना चाहते हैं, ऐसा नहीं बनना चाहिए।
आपने तो पहले कहा कि सड़क बड़ी अच्छी बनी है,
नहीं नहीं, मेरे को बराबर पता नहीं, देखने में अच्छी बनी है, मतलब ऐसे ऊपर ऊपर माल लगा दिए हैं बस।
देखने से खाली कह रहे हैं बढ़िया।
ऊपर ऊपर लगाया गया।
हाँ, ऊपर।
वो तो हमें लग रहा है कि एक बारिश बारिश क्या बारिश के पहले ही टूट जाएगी।
बहलिस के पहले ही टूट जाए, एक ही महीने में निकल जाएगी कुल।
शिव पूजन।
जी, आप यहाँ के सभासद हैं, जनता ने आपको चुना है, जनता वक्त चाहती है कि काम अच्छे हों वार्ड में, तो ये काम किस तरह हुआ सड़क का?
सड़क का काम बहुत गड़बड़ हुआ है, गिट्टियाँ अभी भी उजड़ जा रही हैं। आने वाले समय में एक आध दो महीने में और उजड़ जाएगी वो।
देख रहा हूँ कि कोई गाड़ी खड़ी कर रहा है तो गाड़ी की स्टैंड पूरी धंस जा रही है, घास है उसके ऊपर, घास है सड़क
हाँ, वो भी धंस जा रही है। नहीं, घास के किनारे किनारे तो है ही है, उस
नहीं, सड़क सड़क के बीच में भी घास है, बीच में घास है, इतनी बड़ी बड़ी घासें निकली है, सारे कैमरे पे मैंने कैद किया है।
बीच में घास जमी है। अच्छा अच्छा। हाँ, तो उसको कटवा देना चाहिए ठेकेदार को, किया नहीं वो। वो
कटवा के गिट्टी पड़वा के फिर उसके बाद।
उसके बाद उस पर जो है भस्से उस्से डाल देता, बढ़िया से रोड बन जाती, लेकिन कमियाँ उसमें बहुत है। वहाँ एक पुलिये के लिए कहा गया ना, वो भी नहीं लगवाया।
तो क्या लगता है जनता का, जनता किस हिसाब से क्या करे? जनता का विरोध का सामना तो आपको भी करना पड़ रहा होगा।
भाई जनता विरोध कर ही रही, हम भी कह रहे हैं कि भाई रोड गड़बड़ है, जनता भी कह रही है, लेकिन इसको अध्यक्ष जी को करना चाहिए।
साल में कुछ काम नहीं हुआ है यहाँ पे, पाँच साल में एक बार आए हुए हैं, जानो। और हम लोग यहाँ चंदा बटोर के उनको कहे थे हमें गोद लेना, गोद लिए हो हम जिताएंगे, उनको जिताया गया। और प्लस इन इना इनार बनवाए थे नेताजी, इनार बनवाए थे, कहे थे ठीक है टेंडर मिलेगा पास, इनका भी टेंडर पास भी नहीं है, पाँच छः लाख रुपया इनका घर से गया, इनका साथ नहीं दिया।
जी, आ, ये ये सड़क पे हमने देखा है कि ये सड़क पाँच दिन पहले बनी है, पाँच छः दिन पहले, और इस पे घास भी हो गए, इसे पिच पे से ही घास उगना है,
अभी पाँच दिन हुआ है। और क्या, माल भी कम बिछावा हुआ है इस पर, कितना दिन टिकेगा।
नीचे गिट्टी भी नहीं है,
नीचे गिट्टी भी नहीं है, कहीं भी खोद कर देख लो,
घास के ऊपर बिछा दिया गया।
घास के ऊपर बिछा दिया, आरी बगल साफ भी नहीं किया,
अच्छा, गाड़ी खड़ी कर रहे हैं लोग, बता रहे हैं कि स्टैंड भी धंस जा रहा है उसके अंदर।
उससे धस तो जा ही गया रहा, जाहिर सी बात धस जा रहा, माल कम पड़ा है,
तो आप लोग के जो विश्वास था, विश्वास पे ये खरे नहीं उतरे पाँच साल।
नहीं उतरे, विश्वास पे कभी नहीं उतरे।
दल करत रोडवा देखना है चले तो गोड़वा धरे पे।
हम्म दम दम कर रहा है।
हाँ।
ये सड़क बनी,
अब कहाँ कैसे कैसे बनवाए हैं, कैसे ना के बनाई, ठीक ठीक रहा है के कर सब तो ये बोलत बा कि सड़क ठीक ना बना बा, सब बात
ये ये कुछ ये तो चलेगा भी नहीं सड़क।
कहाँ चलेगा, कहिया चलेगी, कितना दिन चली, कुल उखड़ जाई बारिश में।
जो विरोध करे उसके खिलाफ कार्रवाई होने की बात हो जाती है कि उसके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। तो भाई अकबरपुर नगर पालिका क्या पच्चीसों वार्ड में अगर इसी तरह के काम हुए हैं तो क्या पच्चीसों वार्ड की जनता पे कार्रवाई का हंटर चलाएगी? अपने ना तो कर्मचारियों पे ना तो अपने ऊपर उनका थोड़ा भी ये नहीं है कि काम किस तरह होनी चाहिए, काम की गुणवत्ता किस तरह होनी चाहिए, लेकिन पब्लिक पे कार्रवाई करने का हंटर चला दिया जाता है कि हाँ उनको।